आज 22 सारी कहें, 25 तक इनकी 26 हमारी है जिन्होंने अपना उपनाम रामवर्ड रखा हुआ है पेशे से वकील चंदरशेखर के परिवार में दो बहने जिनमें से एक की शादी हो चुकी है और दो भाई है चंदरशेखर खुद भी अविवाहित है उनका दूसरा भाई पढ़ाई के साथ साथ एक मेडिकल स्टोर पर नौकरी करता है एक चचेरा भाई है जो इंजीनियर है गाओं के कुछ युवाओं ने मिलकर के बनाई भीमार में शबीरपूर में हुई हिंसा के बाद रावर ने 9 मई 2017 को सहरनपूर के रामनगर में महापंचायत बुलाई इससे महापंचायत के लिए पुलस ने अनुमती नहीं दी लेकिन सोशल मीडिया के जरिये महापंचायत की सूचना भेजी गई सैकड़ों की संक्या में लोग इसमें शामिल होने के लिए पहुँचे जिन्हें रोकने के दुरान पुलस और भीमार्मी के समर्थकों के बीच संखर्श हुआ और इसके बाद चंदरशेखर के कलाफ मामला दर्ज कर उन्हें गिरफतार कर लिया गया करीब 6 साल पहले 2011 में गाउं की कुछ युवाओं के साथ मिलकर चंदरशेखर ने भारत एकता मिश्वन भीमार्मी का गठन किया था भीमार्मी आज दल्यत युवाओं का एक पसंदीदा संगठन बन गया है सोशल मीडिया पर भी इस संगठन से बड़ी संख्या में लोग जुड़े हुए है खास बात ये है कि संगठन में दल्यत युवाओं के साथ साथ पंजाब और हर्याना के सिक्ख युवा भी जुड़े हुए है सहारनपुर, शामली, मुजफ़नगर समेथ पश्चमी यूपी में ये संगठन अपनी खास पहचान बनाए हुए है हिंसा के वक्त मौके पर नहीं था मौझूद, चंदरशेखर जिस समय भी मार्मी का गठन किया गया था उस समय से संगठन का उद्देश दलत समाज की सेवा करना और इस समाज की गरीब कन्याओं के लिए धन जुटा करके उनका विवाह करना था रामनगर में हुए बवाल के बाद इस संगठन का स्वरूप बतल गया चंदरशेखर का कहना है कि जिस दिन ये बतला हुआ उस दिन वो परिवार के सदस्यों के साथ अपने गाउं छुटमलपूर सहत घर पर थे चंदरशेखर बताते हैं कि 10 माई को रामपूर में हुई वारदात में सभी लोग भी मार्मी के सदस्यों नहीं थे उन्होंने कहा कि रामपूर में ववाल होने के बाद अधिकारियों ने उसे विरोधियों को शांत करने के लिए बुलाय था चंदरशेखर का कहना है कि राजनते के दलों को सभी समुदाय के वोटों की जरुष होती है लेकिन कोई भी वास्तों में दलितों की परवाहन नहीं करता है दमन से लड़ने के लिए सिक्षित हों दलित चंदरशेखर उदारन देते हुए कहते हैं कि गुजज़ात के उना में दलितों के पिटाई और हैदराबाद में रोहत वैमुला की आत्मात्या ऐसे मामले हैं जहांपर दलितों की कोई सुनवाई नहीं हुई हमारे लोगों पर हर दिन अत्याचार किया जाता है और उनके पास आवाज नहीं है वो पुलस में नहीं जा सकते क्योंकि वो हमारी बात नहीं सुनते चंदर शेखर के मताबिक भीम सेना एक ऐसा मंच है जहांपर हम युवाओं को अपने दलित समाज के हित में कादर करने के लिए जागरूप करते हैं वो भगवान बुद्ध की सिक्षाओं के साथ साथ डॉक्टर अमबेटकर के अहिंसावादी रास्तों का पालन करते हैं उन्होंने कहा कि मैं सभी को बताता हूँ कि इन दिनों सबसे महत्पूर्ण बात यह है कि दमन से लड़ने के लिए दलित सिक्षित होँ